नमस्कार दर्शनीज के इस खास सेग्मेंट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं इस खास पेशकस में हम आपको सरकारी नौकरी का पता बताते हैं आज भी एक सरकारी नौकरी का पता लेकर हाजी रहें आपके सामने दिल्ली में होम गार्ड के पदों पर भरती के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है पदों की संख्या 10258 है आवेदन करने का लिंक खुल गया है आवेदन करने की अंतिमतिती 13 फरवरी है अलग-अलग उम्र स्रेनी के हिसाब से फिजिकल टेस्ट के बाद ही चयन होगा ध्यान रखें कि यह पद स्थाई नहीं है यानि आपको कुछ वर्षों के लिए कॉंट्रैक्ट पर ही रखा जाएगा आयू सीमा क्या है? उम्र 20 से 45 वर्ष के बीच होना चाहिए पूर्ब सैनिकों को कुछ साल की चूट मिलेगी योग गिता क्या है? बारवी पास दिली सरकार के ग्री रक्षक निदे साले की ओर से शुरू हो रही भर्ती प्रक्रिया की पहली सर्थ यह है कि आवेदक दिली का मूल निवासी होना अनिवार है पूर्ब सिविल डिफेंस कर्मियों को किसी तरह की चूट का आरक्षन नहीं दिया गया है सिविल डिफेंस कर्मियों को हटाया गया था तब उन्हें होम गार्ड स्रेनी में भर्ती की बात करने के साथ चूट की बात कही गई थी होम गाट पदों के लिए जो आवेदन मांगे गये हैं उसमें किसी तरह की छूट का जिक्र नहीं किया गया है। कौन कौन से डोकुमेंट लगेंगे आवेदन के पास निवास प्रमान पत्र के लिए पासपोर्ट, वोटर आईडी कार्ड, वर्तमान और वैद राशन कार्ड, इसके अलावा परिवहन विभाग की ओर से जारी वैद ड्राइविंग लाइसेंस भी बतार निवास प्रमान पत प्रति एक अंक का होगा, इसकी अब धी 90 मिनट होगी, प्रशन पत्र मैट्रिक स्तर का होगा, यानि दस्मी कक्षा के स्तर का होगा, इन विशियों से आएंगे प्रशन, मैट्स, सामान निग्यान, जनरल इंटेलिजन्स और विजिनिंग, दिल्ली का इतिहास, संस्कृती और स्थलागृती, भारत का संविधान, प्राचीन भारती इतिहास, एवंग संस्कृती, भुग जनरल इतिहास, संस्किर्ण एंटेलिजन्स और विजिए.